आज हम Explain करेंगे 2001 की Movie लगान मूवी शुरू होती है चमपानेर में और ये साल है 1893 भारत पर अंग्रेजों का कब्जा है और चमपानेर के नज़दीक ही अंग्रेजों की चाउनी है वहीं चमपानेर की दूसरी और चमपानेर के राजा का किला है चमपानेर के राजा को अंग्रेज लोग बाकी राजाओं के आक्रमन से बचाते है और इसके बदले में अंग्रेज हुकूमत राजा से लगान वसूल करती है और राजा ये लगान अपनी प्रजा से वसूल करता है अंग्रेज हुकूमत बाकी राजाओं से भी लगान वसूल करती है उन राजाओं से अंग्रेज हुकूमत कहती है कि हम तुम्हें चंपानेर के राजा के हमलों से बचाएंगे इसी तरह अंग्रेज हुकूमत सारे राजाओं से लगान वसूल करती है पिछले साल चंपानेर में कम बाड़िश हुई थी और इस साल अब तक चंपानेर में बाडिश नहीं हुई है जिससे चमपानेर वाले काफी परेशान है इसी बीच राजा के दो लोग आते हैं और चमपानेर वालों को राजा का फर्मान सुनाते हैं कि इस साल उन लोगों को दो गुना लगान देना होगा जिसके बाद उदास चमपानेर वाले और उदास हो जात जिसके बाद सारे चमपानेर वाले अपनी लगान माफ करवाने के लिए राजा के पास जाते हैं वहाँ अंग्रेजों का क्रिकेट मैच चल रहा था राजा भी क्रिकेट मैच देख रहा था राजा के लोग गाउवालों को क्रिकेट मैच खतम होने तक रुखने के लिए कहते हैं जिसके बाद सारे गाउवाले बैठकर वो क्रिकेट मैच देखने लगते हैं गाउवाले जहां पर बैठे हुए थे वहां पर अंग्रेजों की बॉल आती है गाउवालों के लिए क्रिकेट और ये बॉल सब कुछ नया था इसलिए जब बॉल उनके पास आती है तब एक गाउवालों उस बॉल को अपने हाथ में लेकर देखने लगता है लेकिन ये बाद अंग्रेज ओफिसर को पसंद नहीं आती और वो उस गाउवाले को बुड़ा भला कहता है जिसके बाद फिल्म का लीड हिडो यानि भुवन उस अंग्रेज ओफिसर को बुड़ा भला कहता है फिर उन दोनों में हाता पाई होने लगती है लेकिन राजा और बाकी लोग वहाँ पर आते हैं और उन लोगों को दूर करते हैं अब गेम खतम होने के बाद गाउवाले राजा से लगान माफ करने के लिए कहते हैं लेकिन राजा लगान माफ करने से साफ इंकार करता है और वो उनको दुगनी लगान जमा कराने के लिए क लेकिन एक ब्रिटिश ओफिसर जिसका नाम रसल है वो गाउवालों से कहता है कि तुम हमारे साथ एक क्रिकेट मैच खेलो अगर तुम जीत गए तो अगले दो सालों की लगान माफ हो जाएगी लेकिन अगर हार गए तो तुम्हें तीन गुना लगान देनी होगी रसल भुवन से पूछता है क्योंकि रसल भुवन को ज्यादा पसंद नहीं करता जब वो जंगल में शिकार कर रहा था तब भुवन चुपके से जानवरों को पत्थर मार कर उन जानवरों को बचा रहा था और रसल ने उसे पकड़ लिया था भुवन अब गाउवालों के मना करने के बावजूद शर्त कबूल कर लेता है अंग्रेज आफिसर की बहन एलिजाबेट भी ये सब देख रही थी वो अपने भाई से कहती है कि ये सब गलत है लेकिन रसल एक नहीं सुनता वहाँ गाववाले भुवन से कहते हैं कि तुम रसल से माफी मांग लो क्योंकि इस खेल में हम हार जाएंगे और हम में से कोई भी तीन गुना लगान नहीं दे सकता लेकिन भुवन माफी मांगने से साफ इंकार करता है रसल की बहन एलिजाबेट गाववालों से कहती है कि मैं तुम्हें क्रिकेट सिखाऊंगी दरसल एलिजाबेट भुवन को पसंद करती है और इसलिए वो गाउवालों को क्रिकेट सिखाना चाहती है अब भुवन अपनी टीम में धीरे धीरे प्लेयर्स जोड़ना शुरू करता है पहले तो कोई भी इस खेल का हिस्सा नहीं बनना जा लेकिन धीरे धीरे करके पूरी टीम तैयार हो जाती है और एलिजाबेट उन लोगों को गेम के रूल्स सिखाती है इसी बीच लाखा नाम का एक गाउवाला रसल को जाकर ये बात बता देता है कि उसकी बहन गाउवालों को करिकेट सिखा रही है असल में लाखा ऐसा इसलि टीम में लेकिन खेलोगे हमारे लिए अब रसल एलिजाबेट का बाहर निकलना बंद कर देता है लेकिन एलिजाबेट अपने वफादार नोकरों की मदद से गाउवालों को किरकेट सिखाने के लिए जाती है अब लाखा भुवन की टीम में शामिल होने के लिए आता है लेकिन भुवन अंग्रेजी नहीं समझ पाता एलिजाबेट भुवन से कहती है कि अब सारे गाउवाले तुम्हारे साथ है और वो वहाँ से चली जाती है क्योंकि एलिजाबेट को ये एहसास हो चुका है कि भुवन गोडी से प्यार करता है लेकिन ये सब देखकर गोडी बहुत दुखी हो जाती है और फिर भुवन अपने प्यार का इजहार गोडी से करता है अब आखिर कार वो दिन आता है जब ये मैच होने वाला है मैच देखने के लिए बड़ी तादाद में लोग जमा हुए हैं आसपास के कई गाउं से भी लोग आये हैं इस मैच को इमान इसे पूरा करने के लिए बड़े अंग्रेज अधिकारियों ने इमानदार अंपायर्स भेजे हैं अब टॉस उड़ाया जाता है और ये टॉस अंग्रेज जीच जाते हैं अंग्रेज पहले बल्लेवाजी करने का फैसला करते हैं गेम शुरू होने के बाद लाखा अपना प्रंग दिखाना शुरू करता है वो सही से फिल्डिंग वगेडा नहीं करता और कैचेज भी ड्रॉप करता है अब पहले दिन का खेल खतम होने के बाद अंग्रेज ओने 182 रन बनाए हैं उस रात एलिजाबेट अपनी बालकनी में होती है तब ही वो किसी को देखती है जो उसी वक्त गाउं जाती है एलिजाबेट भुवन और गाउं वालों को लाखा की सचाई बताती है जिसके बाद सारे गाउं वाले लाखा को मारने के लिए उसका पीछा करने लगते हैं लाखा किसी तरह अपनी जान बचाकर मंदिर के अंदर जाकर चुप जाता है वो अंद मंदिर के अंदर जाता है और लाखा से बात करता है वो लाखा से पूछता है कि तुमने आखिर ऐसा क्यों किया लाखा बताता है कि मैं गोडी से प्यार करता था लेकिन गोडी मुझ से नहीं बलकि तुम से प्यार करती थी और मैं इस बात का बदला लेना चाहता था अपनी वफादारी साबित करनी होगी लाखा मान जाता है और भुवन उसे बचा लेता है अब दूसरे दिन का खेल शुड़ू होता है और लाखा काफी अच्छी फिलिंग करता है वहीं आगे हम देखते हैं कि भुवन कच्रा को बॉलिंग देता है बाकी लोगों के मना करने क बावजूद भुवन कच्रा को ही बॉलिंग देता है और कच्रा काफी बहतरीन बॉलिंग करता है कच्रा है अगे हम देखते हैं कि भुवन रसल का विकेट लेता है अब अंग्रेजों की बैटिंग खतम हो जाने के बाद चंपा नेर को जीतने के लिए 323 रन बनाने हैं अब तीसरे दिन चमपानेर काफी अच्छी बैटिंग करती है और मैच आखरी बॉल तक आती है आखरी बॉल में चमपानेर को जीतने के लिए पाच रण चाहिए स्राइक पर है कच्रा और नौन स्राइक पर है भुवन अब गेन बाज गेन डालता है जिसके बाद कच्रा और भुवन एक रण दोड़ते हैं लेकिन जीतने के लिए पाच रण चाहिए थे भुवन हार मान जाता है लेकिन तभी अमपायर नो बॉल का इशारा करता है और स्राइक भुवन के पास आती है फिर पुड़ा मैदान भुवन भुवन के नारों से गुंजने लगता है भुव इसने ये बॉल बाउंडरी के बाहर जाकर पकड़ी है इसी तरह चमपानेर ये मैज जीत जाती है चारो तरफ खुशिया मनाई जा रही है एलिजाबेट भी मैदान में भुवन को मुबारक बात देने के लिए आती है लेकिन भुवन और गोड़ी को एक दूसरे से गले मिल किलते हुए देखकर एलिजाबेट दुखी हो जाती है वहां रसल तोड़ फोड़ मचा देता है यहां चमपानेर में अब बाड़ीज भी शुड़ू हो जाती है जिससे चमपानेर वालों की खुशी दोगुनी हो जाती है ये मैच हार जाने के बाद अंग्रेजों से ये ज परदास्त नहीं होती अंग्रेज हुकूमत चमपानेर से अपनी चाउनी हटाने के फैसले पर महड लगा देती है जिसके बाद अंग्रेज लोग चमपानेर खाली कर रहे हैं हम देखते हैं कि एलिजाबेट भी रसल के साथ वापस जा रही है एलिजाबेट गाउवालों को आलविदा कहने के लिए रुकती है भुवान एलिजाबेट को शुक्रिया कहता है क्योंकि एलिजाबेट अगर उन्हें खेलना नहीं सिखाती तो शायद वो लोग ये गेम नहीं जीत पाते एलिजाबेट काफी दुखी थी भुवान आखिर तक समझ ही नहीं पाता कि अफ्रिका में हो गया एलिजाबेट लंडन वापस चली गई और उसने अपने जिन्दगी में कभी शादी नहीं की यहां भुवान और गोडी की शादी हो जाती है और शादी में खुद महराज आते हैं और ये फिल्म यहीं पर एंड हो जाती है ये फिल्म साल 2001 में रिलीज हुई थी और ओसकर्स में भी नॉमिनेट हुई थी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेर और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए